दोस्तों, आज हम तीन कच्चे आलू से बहुत ही बढ़िया नाश्ता बना के तैयार करेंगे और बहुत ही आसान और हेल्दी तो ये बहुत ज़्यादा होगा। तो इसे इन तीनों आलू को मैंने अच्छे से धोकर छील लिया है और इन्हें कद्दूकस कर लेते हैं। और पानी में साथ के थोड़ा सा बर्तन में आपको पानी भी लेना है जिससे कि ये काले ना पड़े। और अब अच्छे से कद्दूकस हो गए हैं तो दो तीन बार इन्हें हम अच्छे से वॉश कर लेंगे जिससे कि इसका स्टार्च सारा निकल जाए। ये देखिए, अच्छे से ये मैंने वॉश कर लिया दो तीन बार, तो हम इन्हें निचोड़ लेंगे, यानी इनका सारा पानी रिलीज कर देंगे अच्छे से टाइट हाथों से। और सभी आलू को इस तरीके से निचोड़ के हम तैयार करेंगे। और कई बार क्या होता है ना दोस्तों कि हम बहुत जल्दी होती है और गर्मी का सीजन है तो किचन में ज़्यादा टाइम रहने का मन नहीं करता है, तो ये वाला नाश्ता जरूर बनाइएगा। अब देखिए, ये अच्छे से मैंने निचोड़ के दूसरे बर्तन में निकाल लिए है सभी आलू को। और अब इसमें मैंने आधा कटोरी आटा डाला है, एक चम्मच मैंने चिली फ्लेक्स डाला है, इसे कुटी लाल मिर्च भी कह सकते हैं। इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है, नाश्ता देखने में भी अच्छा लगता है इससे। आधा चम्मच धनिया पाउडर डाला है, आधा चम्मच हम इसमें अमचूर पाउडर या चाट मसाला दोनों में से कोई भी डालेंगे, मैंने चाट मसाला डाला है इसमें। आधा चम्मच से कम लाल मिर्च डालेंगे क्योंकि बच्चों के लिए अगर लंच बॉक्स के लिए बना रहे तो मिर्ची कम रखिएगा। और आधा ही चम्मच मैंने इसमें गरम मसाला डाला है और नमक भी आधा चम्मच डालेंगे। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रखिएगा क्योंकि चाट मसाले में भी नमक होता है, एक्स्ट्रा ना हो। और थोड़ी सी हम इसमें धनिया पत्ती डाल देंगे, आप चाहे तो करी लीव्स भी डाल सकते हैं। और आप चाहे ना इसे आटे की जगह इसमें मैदा या कॉर्नफ्लोर वगैरह डाल सकते हैं, लेकिन आटा बहुत हेल्दी होता है और बच्चों को बिल्कुल ये जैसे हम रोटियां सेक कर देते हैं बच्चों को, उस तरीके से उनके शरीर में फ़ायदा करेगा। तो ज़रूर इसे बनाइएगा, ये नाश्ता बहुत ही हेल्दी है। अब इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे बिना पानी डाले, क्योंकि आलू में हमने नमक डाला है, थोड़ा थोड़ा पानी रिलीज करता है, तो इस वजह से पानी नहीं डालेंगे। और जब ये ऐसे मुट्ठी बनने लग जाएगा तो समझिए परफेक्ट आपका बनके ये तैयार हो गया है। तो हम इसे ज़्यादा मलेंगे भी नहीं और हल्का हल्का हाथों पे अगर ये चिपके तो आप हाथों पे हल्का सा cooking ऑयल लगा के या तेल लगा के इस तरीके से हम इसकी टिक्की बनाएंगे। और टिक्की हमें बिल्कुल पतली बनानी है, हमें बहुत ज़्यादा इसे मोटी नहीं रखना है टिक्की को, नहीं तो ये अंदर से कच्ची रह जाएगी। तो हमें थोड़ा सा दबाते हुए इसे पतला बनाना है और सारा नाश्ता बना के हम तैयार कर लेंगे एक साथ। अब एक पैन लेंगे, आप रोटी बनाने वाला तवा भी ले सकते हैं। अब इसमें मैंने दो बड़े चम्मच ऑयल डाला है। आप इसे डीप फ्राई करना चाहते हो तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं इसे, लेकिन मैं इसे डीप फ्राई नहीं करूंगी, हेल्दी बनाना है हमें इसे, तो हम इसे थोड़ा सा तेल में ही इसे फ्राई कर लेंगे। इस तरीके से हम एक एक टिक्की को जितनी एक बार में आएंगी टिक्कियाँ रख देंगे इसमें। और कम से कम इसे ना पाँच मिनट लग जाते हैं, स्लो फ्लेम पर पकाएंगे जिससे कि अंदर तक पके, बिल्कुल भी कच्ची नहीं रहे। और जब एक साइड से ये पक जाएगी, अच्छे से फ्राई हो जाएगी, तो हम दूसरी तरफ से भी इसे पलट लेंगे और बहुत आराम से पलटी जाती है और खाने में इनका टेस्ट बहुत अच्छा लगता है, बच्चे बहुत पसंद करके खाएंगे और उनके लिए हेल्दी भी बहुत होगा। बड़ों को भी आप दे सकते हैं इन्हें और छोटी मोटी भूख के लिए भी तैयार कर सकते हैं इस नाश्ते को। Breakfast में खा सकते हैं, शाम की टी के साथ खा सकते हैं, चाय के साथ, बहुत बढ़िया लगता है। इस तरीके से दोनों तरफ से हमने फ्राई करके इसे निकाल लेते हैं और तेल तो इसमें बिल्कुल है ही नहीं, तो बहुत हेल्दी है। इसी तरीके से हम दूसरा नाश्ता भी, सारा नाश्ता इसी तरीके से हम तैयार कर लेंगे। और देखिए मैंने दोबारा इसमें तेल भी नहीं डाला है, बिल्कुल भी तेल नहीं इसमें एब्जॉर्ब हुआ है।
तो बहुत ही हेल्दी और टेस्टी लगेगा आपको, एकदम क्रिस्पी, अंदर से सॉफ्ट और ऊपर से एकदम क्रिस्पी नाश्ता बनके तैयार होगा। जो भी खाएगा वो पूछेगा ज़रूर आपने कैसे बनाया, ये पकोड़े हैं, समोसे हैं, क्या चीज़ है, ज़रूर पूछेगा। और बनाइए, खिलाइए सबको। और रेसिपी पसंद आई हो तो आप छोटी सी रिक्वेस्ट है, लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा आप कहाँ से इस रेसिपी को देख रहे हैं, कौन से शहर से, ज़रूर बताइएगा। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही नई सी रेसिपी लेकर। सब्सक्राइब।